To EDUCATIONAL INSIGHT. दोस्तों, मानव ने मशीन बनाया है। जी हाँ दोस्तों, मानव ने मशीन बनाया है, लेकिन मशीन अब मानव को नियंत्रित करेगी। जी हाँ दोस्तों, देश के बुनियादी शिक्षा को पुख्ता करने, सशक्त करने की बागडोर जिनके हाथ में है, वो प्राइमरी पाठशाला के शिक्षक शिक्षिका भाई बहन हैं। एक फरमान जारी हो रहा है, एक जिले से जारी हो रहा है, मुख्य विकास अधिकारी के माध्यम से जारी हो रहा है। और दोस्तों बात क्या है, शिक्षकों को अनुशासित करना है, जिनके हाथ में ही देश के भविष्य को अनुशासित करने की कमान है, जो देश के निर्माता हैं, शिक्षक शिक्षिका भाई बहन, उन्हीं को अनुशासित करने का फरमान जारी हुआ है, जिला प्रशासन जारी कर रहा है। बात हो रही है कि शिक्षक समय पे नहीं आएंगे तो दंडात्मक कार्रवाई होगी, कठोर कार्रवाई होगी। ऐसी शब्दावलियां, ऐसी बातें जो कि मन को व्यथित करती हैं, क्योंकि जो आधारभूत बातें हैं, किसी राष्ट्र की जो आधारशिला है, उस पे जो वर्क कर रहे हैं, जो निर्दोष कोमल बच्चों को पढ़ा रहे हैं, जो पवित्र बच्चों के साथ जिनके संवाद हैं, जिनकी अंतःक्रिया है, वो हमारे देश के शिक्षक शिक्षिका भाई बहन हैं। और उनके खिलाफ प्रशासन का ये जो आदेश है, जो फरमान है, कहीं ना कहीं उनको, उनके अंतर्मन पे चोट करने जैसा है, वेदना जैसा है। और दोस्तों, खेत खलिहान गांव की जो संस्कृति है वो भारत की संस्कृति है। आज भी ज़रूरी नहीं कि गांव में जो प्राथमिक के पाठशालाएं हैं वहाँ पे रोड हो, आने जाने की व्यवस्था हो, वहाँ पे विद्यालय पहुँचने के साधन मयस्सर हों। आज भी परेशानी है, लोग अपने दुपहिया वाहनों से या पैदल ही पगडंडियों से गांव में जाते हैं, और उसके बाद भी ऐसे फरमान कि 8-10 पे head teacher WhatsApp message convey करेगा और अगर कोई शिक्षक शिक्षिका भाई बहन नहीं आए तो उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई होगी। आते हैं, आपको ले चलते हैं एक जनपद जहां के मुख्य विकास अधिकारी महोदय काफ़ी संजीदा हैं, काफ़ी संवेदनशील हैं और शिक्षकों को अनुशासित करने के लिए उन्होंने बीड़ा उठाया है। बड़ी बात है, काबिल तारीफ है। दोस्तों, ये पत्र जारी हुआ है कार्यालय मुख्य विकास अधिकारी ललितपुर से। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी ललितपुर को संदर्भित ये पत्र है और यहाँ बात हो रही है कि दिनांक 5 अप्रैल 2022 को जिला अधिकारी महोदय की अध्यक्षता में आयोजित ऑपरेशन कायाकल्प की समीक्षा बैठक में उनके द्वारा दिए गए निर्देशों के क्रम में निम्न प्रकार की कार्रवाई करना सुनिश्चित करें। प्रतिदिन प्रातः आठ बजे से अपराह्न दो बजे तक स्कूल खुलते हैं, इसलिए आप सुनिश्चित करें कि विद्यालयों में सभी अध्यापक अनिवार्य रूप से प्रातः आठ बजे तक उपस्थित हों तथा प्रधानाध्यापक प्रातः आठ बज के दस मिनट पे सभी अध्यापकों की उपस्थिति सहित रजिस्टर की फोटोकॉपी प्रातः आठ दस तक व्हाट्सएप के माध्यम से अनिवार्य रूप से आपको उपलब्ध करा दे। प्रातः आठ दस यानी आठ बज के दस मिनट के बाद यदि कोई व्हाट्सएप प्राप्त होता है तो उसे विलंब से मानते हुए अध्यापकों की उपस्थिति को विलंब ही माना जाएगा। तो दोस्तों, आठ दस तक टीचर आ गया, मैसेज उसका आ गया, तो प्रेजेंट, अन्यथा की स्थिति में एब्सेंट। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं। प्रतिदिन विकास खंड वार तथा विद्यालय वार अनुपस्थित अध्यापकों की सूची अधोहस्ताक्षरी को उपलब्ध कराई जाए। जो अध्यापक अनुपस्थित रहे उनके विरुद्ध नियमानुसार कठोर दंडात्मक कार्रवाई करते हुए अवगत कराएं। दोस्तों गौर करिएगा, एक एक शब्द पे यहाँ पे बात हो रही है शिक्षक के खिलाफ नियमानुसार कठोर दंडात्मक कार्रवाई। चलिए आगे चलते हैं। खंड शिक्षा अधिकारियों को निर्देशित कर दिया जाए कि वह प्रतिदिन कम से कम पाँच विद्यालयों का निरीक्षण करें तथा विद्यालयों में अध्यापकों की उपस्थिति आठ पंद्रह बजे के पहले सुनिश्चित करा ली जाए। अनुपस्थित अथवा विलंब से आने वाले अध्यापकों की सूची अधोहस्ताक्षरी को उपलब्ध करते हुए उनके विरुद्ध कठोर दंडात्मक कार्रवाई अमल में लाई जाए। परिषदीय विद्यालयों में ऑपरेशन कायाकल्प से संबंधित समस्त 19 बिंदुओं हेतु गूगल फॉर्म बना लिया जाए तथा गूगल फॉर्म पर इन सभी बिंदुओं की अद्यतन सूचना प्रत्येक सप्ताह अध्यापकों के माध्यम से अपलोड कराई जाए। गूगल फॉर्म में लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड सभी विद्यालय के लिए लिए गए चित्रों को अपलोड करने की भी व्यवस्था सुनिश्चित किया जाए। ऑपरेशन कायाकल्प के अंतर्गत ऐसे कार्यों को प्राथमिकता दी जाए जिनकी संतृप्तिकरण के लक्ष्य के सापेक्ष प्रगति बहुत कम है। उपरोक्त निर्देशों का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित कराते हुए वांछित सूचनाएं अधोहस्ताक्षरी को निर्धारित अवधि में उपलब्ध कराई जाए तथा इस कार्य में किसी भी प्रकार की शिथिलता न बरती जाए। श्री अनिल कुमार पांडे जी हैं, मुख्य विकास अधिकारी ललितपुर हैं। आपका ये मानना है कि जिला अधिकारी महोदय की अध्यक्षता में मीटिंग हुई, ऐसे निर्देश प्राप्त हुए हैं और निर्देश का अनुपालन जरूरी है। शिक्षकों को समयबद्ध करना जरूरी है, अनुशासित करना जरूरी है। तो दोस्तों, क्योंकि सूचनाएं चाहिए ऑपरेशन कायाकल्प की, और शिक्षक शिक्षिका जो हमारे देश के कर्णधार हैं, जो भावी भविष्य हैं, बच्चों के साथ न्याय कर सकें, इसलिए ऐसा आदेश आपको पारित करना पड़ा। और दोस्तों, आदेश तो ठीक है, लेकिन व्यवहारिक और जो कटु सच्चाइयाँ हैं वो भी गांव में, ग्रामीण अंचल के विद्यालयों में कुछ हैं।
उसको मद्देनज़र रखते हुए आदेश में तल्खी हो सकती है, लेकिन बच्चों के भविष्य के दृष्टिगत इस तरीके के आदेश अगर जारी किए जाते हैं तो कहीं ना कहीं शिक्षकों का सेंसिटाइजेशन भी ज़रूरी है। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.